जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों कैसे हो? आज अच्छे होंगे, आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं Prashnavali 1.2। 1.2 में जो प्रश्न मैंने नहीं करवाया वो प्रश्न मैं करवाने वाला हूं। जो प्रश्न मैंने करवा दिया है उस प्रश्न का जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप उसे भी जा करके देख लेना। पहले इस वीडियो को पूरा पूरा देखना, तब जा करके उसको भी देख लेना, ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर नया हो तो जल्दी से जा करके सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन की घंटी कॉल कर देना, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। तो सबसे पहले देखिए प्रश्न नंबर पाँच हमने यहाँ पर लिख लिया है। सबसे पहले आपको काम क्या करना है, यहाँ पर देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए संख्या 6 अंक जीरो पर समाप्त होती है। इस प्रकार से ये संख्या हमसे पूछा जा रहा है। तो आपको किस प्रकार से इसको सॉल्व करना है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अच्छे तरीके से देखना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले लिखना है हल। इस प्रकार से देखिए मैंने इसको पहले ही सॉल्व कर लिया है क्योंकि ये लिखने वाला प्रश्न है इसीलिए। तो देखिए आपको लिखना क्या है, यदि कोई संख्या जीरो पर समाप्त होना चाहिए तो या चाहिए है तो उसका अभाज्य यानी कि abhajy gunankhand कम से कम एक बार दो गुने दो गुने पाँच आना चाहिए। मतलब कि दो गुने पाँच हमारा जो है इसका कम से कम आना चाहिए, एक बार जो है कम से कम दो गुने पाँच आना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने लिख दिया। लिखने के बाद आपको क्या करना है, इसीलिए आपको इस प्रकार से लिख देना है, इसीलिए छः इज इक्वल टू, हम छः को कैसे दो भागों में तोड़ देंगे, दो तिया छः, तो टू मल्टीप्लाई थ्री, इस प्रकार से हमने लिख दिया। लिखने के बाद आपको क्या करना है, आपको फिर से लिखना है जो प्रश्न में पूछा जा रहा है उसी के बारे में यहाँ पर लिखना है। तो कैसे लिखोगे, आपको लिखना है छः का गुणनखंड करने पर यह दो मल्टीप्लाई फाइव के रूप में नहीं है, क्योंकि छः का मल्टीप्लाई अगर हम कर रहे हैं तो दो गुने पाँच तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि दो गुने पाँच नहीं हो सकता, दो गुने तीन होगा। यहाँ पर दो गुने पाँच के रूप में कह रहा आना जरूरी है, लेकिन दो गुने पाँच के रूप में नहीं आया, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दो गुने पाँच के रूप में नहीं है। यह कभी जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती किसी भी प्राकृतिक संख्या के लिए, एन के लिए, ठीक है, किस प्राकृतिक संख्या के लिए, तो एन के लिए। तो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, जल्दी से जाकर के आपको क्या करना है, इसको अपने नोट कॉपी में नोट जरूर कर लेना है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six क्या कह रहा है, कह रहा है कि व्याख्या कीजिए कि सात गुने ग्यारह गुने तेरह प्लस तेरह और सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक गुने प्लस पाँच भाज्य संख्या क्यों है। तो भाज्य संख्या को किस किस नामों से हम जान सकते हैं, तो एक बार आप नोट कॉपी में नोट कर लेना। एक तो भाज्य संख्या कहते हैं, दूसरा नंबर एक ये आपको पता चल गया, एक को हम कहते हैं भाज्य संख्या, दूसरे नंबर को हम क्या कह सकते हैं, यानी कि संयुक्त संख्या। ध्यान से देखना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। संयुक्त संख्या और संयुक्त संख्या इसको कहते हैं, और इसका तीसरा नाम क्या है, इसको हम यौगिक संख्या यानी कि यौगिक, यौगिक संख्या कहते हैं। इस प्रकार से इसका तीन नाम है, तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। इसके साथ ही साथ आप इसको सॉल्व किस प्रकार से करोगे, तो देखिए बहुत सिंपल है। सबसे पहले एक एग्जाम्पल देख लीजिए, अगर आपको एग्जाम्पल समझ में आ जाएगा ना तो गारंटी है क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। जैसे कि मान लीजिए चार है, अगर चार हमारा संख्या जो है ये क्या है, भाज्य संख्या है, तो भाज्य संख्या को हम कैसे लिखेंगे, इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं। ध्यान से देखो, अगर चार को हम तोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर अगर हम चार को तोड़ेंगे तो दो दूना चार, तो दो की दो इसका दो हो जाएगा, फिर चार को तोड़ेंगे तो चार एकम चार और एक यहाँ पर हो जाएगा एक, जब कुछ नहीं होगा तो। तो देखिए इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं, चार यानी दो चार एक, तो ये हमारा तीनों मिला करके क्या संख्या बन रहा है, ये ये हमारा बन रहा है भाज्य संख्या, संयुक्त संख्या, यौगिक संख्या। मतलब कि तीनों तीन भाग होना चाहिए इसमें, एक दो तीन, तो तीन बार आ रहा है, तो ये हमारा क्या होगा, भाज्य संख्या, संयुक्त संख्या, यौगिक संख्या। तो ये तो क्लियर हो गया। अब चलिए इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है ध्यान से देखते जाओ, सब कुछ आपको क्लियर कर देता हूं और समझ में सौ परसेंट आ जाएगा। देखिए फ्रेंड किस प्रकार से आपको सोल्व करना है। सबसे पहले तो देखिए जो प्रश्न में पूछा जा रहा है पहले वो लिखेंगे, पहले यहाँ पर लिखेंगे हल, इस प्रकार से लिख दिया। लिखने के बाद आपको लिखना है सेवन मल्टीप्लाई ग्यारह मल्टीप्लाई तेरह प्लस तेरह, इस प्रकार से है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसमें ऐसे संख्या आपको ढूंढने हैं जो कि एक जैसे हो, एक शकल का हो, उसको बाहर निकाल देंगे। तो देखिए एक तेरह तेरह दिख रहा है, तो क्या करेंगे यहाँ पर तेरह कॉमन ले लेंगे। तेरह जब कॉमन ले लेंगे तो क्या अंदर बचेगा, सात मल्टीप्लाई ग्यारह और प्लस वन बचेगा हमारे पास, ठीक है। इसके बाद देखिए तेरह, फिर इसके बाद सात की ग्यारह में मल्टीप्लाई करेंगे तो सतहत्तर आ जाएगा, फिर प्लस वन। अब इसके बाद क्या करेंगे, तेरह, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे तो सेवेंटी एट हो जाएगा। फिर देखिए अब इसको हम क्या लिखेंगे, इस प्रकार से आप लिख सकते हो तेरह मल्टीप्लाई सेवेंटी एट। अब देखिए एक संख्या दो संख्या, आप कहोगे कि सर यहाँ तो दो ही संख्या आ रहा है, तो कैसे ये भाज्य संख्या है। तो देखिए यहाँ पर ये सेवेंटी एट है, यहाँ पर हम अपने ओर से वन लगा सकते हैं, क्योंकि वन की मल्टीप्लाई करेंगे तो भी इतना ही आ जाएगा, इसीलिए हमने यहाँ पर वन लगा लिया। हम लिख सकते हैं अतः यह भाज्य संख्या है, यानी कि अतः यह भाज्य संख्या है। इतना तो हमें समझ में आ गया। इसके बाद इसका भी ऐसे करेंगे, सेवन सिक्स फाइव फोर का इसी प्रकार से करेंगे तो अच्छे तरीके से देखना, तभी जाकर के आपको समझ में आएगा। अन्यथा आप अगर स्किप करके देखोगे ना तो समझ में नहीं आएगा। तो ध्यान से बस आपको क्या करना है, नोट कॉपी में नोट करते रहना है। देखिए फ्रेंड, आपको काम क्या करना है, यहाँ पर तो मैंने ये उतार लिया। उतारने के बाद आपको देखनी क्या है, इसमें कॉमन चीज़ देखिए, यहाँ भी फाइव आ रहा है, यहाँ भी फाइव आ रहा है। तो फाइव जो दिख रहा है ना, पहले हम इसको कॉमन ले लेते हैं। जब कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, seven six four multiply three multiply two multiply one, फिर प्लस वन। ये तो आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद क्या करेंगे, अंदर जो है ये ये सभी संख्या जो दिख रहा है इनको क्या करेंगे, ब्रैकेट में ले लेंगे। ध्यान से देखना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो देखिए ब्रैकेट में जितनी भी संख्या है इन सब की मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करके देखते हैं हम, एक बार कैलकुलेटर यूज कर लेता हूं, आप लोग अच्छे तरीके से इसको मल्टीप्लाई कर लेना। तो देखिए इसका मल्टीप्लाई करने पर हमारा आ जाएगा, इसकी seven six four three two की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा, यानी कि ये हो जाएगा यानी सौ आठ, एक हज़ार आठ आ जाएगा और प्लस में हमारा वन है तो ये वन आ जाएगा। यहाँ तक आपको कोई डाउट है तो बता सकते हो। इसके बाद क्या करेंगे, फाइव, अब इसको ऐड करेंगे वन जीरो जीरो नाइन हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो इसके बाद आप क्या लिखोगे, five multiply one zero zero nine. फिर इसके बाद देखिए दो संख्या है, एक अपनी ओर से लगा देंगे तो तीन संख्या हो जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे अतः, अतः यह भाज्य संख्या है, इस प्रकार से आप लिख सकते हो, भाज्य संख्या है। तो आपको भाज्य संख्या अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूं एवं अच्छे तरीके से समझा देता हूं। देखिए फ्रेंड, आज का लास्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात क्या कह रहा है, किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, एक वृत्ताकार पथ है और इस मैदान का एक चक्कर लगाने में यानी कि सोनिया को 18 मिनट लगता है। सोनिया को एक चक्कर लगाने में 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान को एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगता है, यानी कि लगते हैं। तो मान लीजिए वे दोनों एक साथ एक साथ यानी कि एक ही समय पर चलना प्रारंभ यानी कि शुरू कर देता है, तो एक ही दिशा में चलता है। तो समय यानी कितने समय बाद पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे, यानी कि जहां से स्टार्ट किया वहीं पर दोबारा आ जाता है, तो कितने समय लगेगा यानी कितने मिनट लगेगा, कितने समय लगेगा, तो वो आपको यहाँ पर बताने हैं। तो ध्यान से ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मैं इसको आंसर अच्छे तरीके से समझा देता हूँ, आपको अच्छे तरीके से देखना है, सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर था सेवन, सेवन का हल करेंगे, किस प्रकार से करेंगे ध्यान से देखना। सबसे पहले तो आपको करना क्या है, एक हमें आयताकार, एक हमें खेत बना लेनी है यानी कि मैदान। इस मैदान के ऊपर से एक वृत्ताकार चक्कर है, मतलब कि ये सोनिया और रवि क्या कर रहे हैं, इसके चारों ओर एक चक्कर लगा रहे हैं। तो देखिए सोनिया ने कितना चक्कर लगाया, यानी कि सोनिया, सोनिया ने क्या किया, जो सोनिया ने जो लगाया था, यानी कि 18 मिनट में उसने चक्कर लगाया, ठीक है, 18 मिनट में चक्कर लगाया। और रवि ने क्या करा, रवि ने लगाया मैदान की जो चक्कर था उसने लगाया 12 मिनट में। यहाँ तक तो आपको समझ में आ रहा है, 12 मिनट में उसने चक्कर लगाया। तो क्या करेंगे, सोनिया और रवि ने इसको जो है ना कितने समय तक इन्होंने चक्कर लगाया है वो हमें सिद्ध करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें ध्यान से देखना, 18, तो 18 का क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। तो 2 से काट दो, 3 से काट दो, 2 से, चलो 2 से काटते हैं, 2 नम्मा अठारह, फिर 3 से काट दो, तीन तिहाई नौ, फिर 3 से काट दो, तीन एकम तीन, एक कंप्लीट। फिर रवि का निकाल दो 12 का, तो 12 का निकालेंगे तो 2 से 6, फिर 2 से दो तिया छः, फिर 3 से तीन एकम तीन, ये हमारा दोनों का एलसीएम निकल गया। अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम यहाँ लिखेंगे अठारह, अठारह इज इक्वल टू दो मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई तीन, फिर इसके बाद बारह, बारह लिख लो, बारह को क्या करेंगे, दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई तीन। अब हमें क्या करना है, इसमें एच सी एफ और एल सी एम निकालने, H C F, H C F निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, मैंने बताया है एच सी एफ का मतलब मैस है, यानी कि मैसा निकालोगे, मैसा का मतलब होगा समान संख्या ढूंढना है ऊपर नीचे, यहाँ भी दो दिख रहा है, यहाँ भी दो दिख रहा है, तो एक बार दो निकल लिख लेंगे, फिर मल्टीप्लाई, यहाँ भी तीन दिख रहा है, यहाँ भी तीन दिख रहा है, तो एक बार तीन लिख लेंगे, तो कितना आ जाएगा इसका आंसर छः हो जाएगा। एक तो छः मिनट हो गया हमारा, ठीक। इसके बाद क्या करेंगे, एलसीएम निकालना है, एल सी एम, एलसीएम निकालेंगे तो क्या आएगा हमारे पास। अब देखिए मैंने बताया था पहले वाले संख्या का पूरा उतार लो एलसीएम में, यानी कि लेसे में, तो दो मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई तीन। अब इसके बाद नीचे वाले संख्या जो मिल रहा है उसे छोड़ देना है, जैसे दो मिल गया दो छोड़ देंगे, एक दो नहीं मिल रहा है उसे लिख लेंगे, तीन मिल रहा है तीन छोड़ देंगे। अब इसका क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, तीन तिहाई नौ, नौ चौक छत्तीस, यानी कि छत्तीस मिनट हमारा लगेगा। तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया तो जल्दी से जा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन की घंटी कॉल कर देना, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले फ्रेंड। तो चलिए इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.